आज मैं आप लोगों के साथ फुले फुले भटोरी की रेसिपी सेयर करूंगी और शाथ में छोले की भी तो वीडियो को इन तक जरूर देखते रहिएगा और इस तरह एक वारा बना कर जरूर देखिएगा अंसु का पाकवान में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो यहां पे नमक ले लुंगी एक चमैφο हमें ठेल ले लेना है और यहां पे एक चमैφο में मैं computing रहा भी ले लिया ली आए है मैं आप मतर ब़ोगिंग़ पावडर और एदों सोडा किसी भी चिछ का यूज को नहीं पंग दाले देखिएगा अजय होगत गाना तो देखिए और अब मैं इसे कवर करके 3-4 मेंट के लिए इसे छोड़ दूँगी तो अब मैं आपको दिखा दूँगी 3-4 मेंट हो चुके हैं देखिए कितना अच्छा डो लग चुका है और सौफ्ट भी बन चुका है देखिए अब मैं यहाँ पर लोई ले लूँगी आप पतला ना बेलें तो आप चाहे तो यहाँ पर आप सुखे आँटे का यूज़ कर सकते हैं तो इस तरह से हमें घुमाते हुए बेल लेना है और अब हमें बेल लेना है इस तरह से आप एक बर बनाकर वटूरा जरूर देखिएगा बहुती टेस्टी बनेगा और फुला गर्म हो चुका है जब 5 कर दें और वटूर यहाँ फुले बनाते हैं तो मैंने यहाँ पर पानी में डाल कर भुदी बहुतली देखिएगा था और एसे उबालर लूँगी देखिए यहाँ पर क neighbor valley दिया है तो इसको उबाल लेना है तह से मैं नचोण कर लिया है और यहां पे मैंने मुर्ण सलिएद्имости रशान को यहां डाल देना है और यहाँ पे मैंने अद्रक और लहसन को कूट लिया है मतलब कि ग्रेट कर लिया है आप चाहे तो पेश्ट भी यूज कर शकते हैं मैंने यहाँ पे दो मिडियम साइज के प्याज ले लिये हैं और उसे भी मैंने ग्रेट कर लिया है आप चाहे तो इसे भी ले लिया है और आप में यहां पे रेड चिली पाउडर ले लिया तो आप थोड़ा थोड़ा डाल करके पानी को और मसाले को मीडियम टू लो फलेम पे अच्छी तरह से आप भून ले देखिए इस कलर का मसाला हो जाएगा बनकर के तयार हो जाएगा मसाला बहुत ही टेश्टी छोले आपके बनेंगे तो अब मैं इसमें छोले डाल दूँग डाल दिया है और अब मैं यहाँ पर गरम मसाला एट कर दूँगी लास्ट में गरम मसाला को आपके एट करें ताकि सबजी का टेश्ट बना रहे और खुस्बू भी बनी रहे तो देखिए कितना अच्छा छोला बन करके तयार हो चुका है अब मैं इसे सर्व कर लूँगी तो इस तरह से आप छोले बटूरे बना लिजिए और जब भी आपको मन करे खाने का बनाईए और अपने फ्रेंड्स को फैमली मेंबर्स को बना कर खिलाईए बताईए आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा सेर कीजिए और सब सब्सक्राइब जरूर किजिएगा